नमस्कार साथियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। हमारी चर्चा किस विषय पर, BLUE PRINT हम लोगों ने देख लिया, ये समझ लिया कि परीक्षा में क्या पूछेंगे, उसकी हमें जानकारी है। लेकिन अब हमारे आप सामने जो ये सवाल उठता है वो ये है कि इस जानकारी का करें क्या। मतलब ये है कि जब भी हम जो है किसी, अ, बड़ी चीज़ के लिए जो है तैयारी कर रहे होते हैं, उस समय उस चीज़ पर कूद पड़ने से पहले हमारे कुछ स्टेप्स होते हैं। इन स्टेप्स के बारे में आज हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बता दें कि जो है कक्षा बारहवीं की भौतिकी के लिए मैं अभिनव तुषांशु पांडे आप सभी के सामने हाजिर हूं। यहां हम CG BOARD का एग्जाम सीरीज चला रहे हैं। अभीप्सा क्या का जो है ये एग्जाम सीरीज मिशन 2023 चल रहा है और यहाँ पर हम आपकी तैयारी स्क्रैच से, शुरुआत से लेकर परीक्षा में maximum marks लाने के लिए कराने वाले हैं। अब ये जो जर्नी है कि maximum marks कैसे लाया जाए, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? इसके लिए हमें बनानी पड़ेगी रणनीति। रणनीति को english में और क्या बोलते हैं भाई? स्ट्रैटेजी बोलते हैं। अब ये स्ट्रैटेजी होती क्या है? क्या आपने कभी पहले स्ट्रैटेजी बनाई है? क्या आप इस तरीके से प्लानिंग करके किसी चीज़ को आ, मतलब हिट किए हैं और क्या, क्या कभी आपने इस तरीके से कोई सफलता हासिल की है? यदि की है तो बहुत अच्छी बात है, आप हमसे एग्री हो पाएंगे। और अगर पहले ये, ये जो है अनुभव आपको नहीं रहा रणनीति बनाने का, तो चलिए आइए डिस्कस कर लेते हैं कि हमारी रणनीति इस परीक्षा के लिए क्या रह सकती है। सबसे पहले हम बात करते हैं रणनीति की। यहाँ पर हमारा जो टारगेट होता है वो होता है राजा। यहाँ पर कितने भी प्यादे चले जाएं या कुछ भी हो जाए, लेकिन क्षय और मात, checkmate, that is the ultimate goal. उसी तरीके से आपकी परीक्षा के लिए भी हमारे पास में एक आखिरी गोल है और वो ये गोल है कि आपकी जो मुख्य परीक्षा होने वाली है वो तीन घंटे जो आपकी स्कूल लाइफ में सबसे आखिरी वाले घंटे होने वाले हैं और उसके बाद में आप स्कूल से बाहर हो जाएंगे, आपके पास में कॉलेज आ जाएगा। तो इससे पहले जो है आप अपना सबसे बेहतर परफॉर्मेंस उसी दिन दे पाएँ, यही हमारा उद्देश्य होना चाहिए। और इस उद्देश्य के जो है सहायक अवयव, सहायक घटक कौन-कौन से हैं, तो सबसे पहले बात करते हैं कि हम लोगों ने BLUE PRINT देखा। BLUE PRINT देखने के बाद में हम लोगों ने मार्क्स के वितरण देखे। जैसा आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि ये नीला वाला हिस्सा जो है इलेक्ट्रिसिटी के बारे में बता रहा है, फिर ये पीला वाला हिस्सा जो है वो मॉडर्न Physics के बारे में बता रहा है। यहाँ पर जो है ऑप्टिक्स का जो है आ, मतलब प्रकाशिकी का जो है कुछ हिस्सा है और इसके साथ साथ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का भी कुछ हिस्सा है। इन हिस्सों के बाद में हम लोगों ने ये भी देखा कि इनके प्लान मतलब मार्क्स के डिस्ट्रीब्यूशन क्या होते हैं, किस चैप्टर से जो है कितने मार्क्स आ रहे हैं और उसमें जो है पढ़ने के लिए, क्योंकि भैया BLUE PRINT ने आपको ये तो बता दिया कि आपके नंबर कहाँ कहाँ से आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो है उन नंबरों के पीछे आपको कितनी मेहनत करनी है या कौन-कौन सी चीज़ें सीखने वाली हैं जिनमें एक सीखो और आपको कम से कम चार से पांच अलग-अलग प्रश्नों के उत्तर देते बनेगा, ये मुद्दा भी तो महत्वपूर्ण है। हम ये सारी चीज़ें देखते चलेंगे हर एक चैप्टर के साथ में, हर एक वीडियो में जो है आपको <clears throat> इस तरीके की नई नई चीज़ें सीखने के लिए मिलेंगी। हम देखेंगे कि एक आंकिक प्रश्न जो है, एक अंकीय प्रश्न, अब सिर्फ एक अंक मिलना है तो आप कितना तथ्य लिखें, कैसे उदाहरण दें। अगर आपको दो अंकीय प्रश्न देना है तो क्या आपको दो तथ्य लिखने की आवश्यकता है, क्या आपको दो उदाहरण लिखने की आवश्यकता है। यदि आपके पास में कोई परिभाषा है तो क्या आप सूत्र से शुरुआत करते हैं, क्या आप मात्रक भी बताते हैं, क्या आप उस चीज़ से जुड़े हुए कोई उदाहरण बताते हैं। फिर जो है अगर आपको जो है अंतर बताना है तो लोगों की जो है सामान्यतः आदत होती है कि प्रथम राशि, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर जो है बोल दिया प्रतिरोध और विशिष्ट प्रतिरोध के बीच में अंतर बताइए, तो आप क्या सीधे सीधे जो है प्रतिरोध और प्रतिरोधकता के जो है बीच में आ, अंतर लिखना चालू कर देंगे। क्या आपने कोई ऐसी योजना बनाई है कि हम आधार बिंदु लिखें ताकि आपके जो एग्जामिनर हैं उनको भाई उनको जो है सीधे सीधे एक जगह ध्यान देने पर उनका पूरा काम हो जाए। आपने जो है प्रतिरोध और प्रत-, विशिष्ट प्रतिरोध के मामले में परिभाषा बताई, उस पर जो है उसके आकार और लंबाई और चौड़ाई, इन सारी चीज़ों के असर के बारे में बात किया, आपने उसका मात्रक बता दिया, आपने उदाहरण दे दिए। तो क्या इस तरीके से प्रश्न लिखने से, मतलब प्रश्नों का उत्तर देने से आपको कोई फायदा होता है? और ये अगर फायदा होता है तो उन चीज़ों को आज हम अभी से कैसे प्रैक्टिस में डालें, ये भी तो हमारे लिए महत्वपूर्ण है। आपने बहुत सारी योजनाएं बनाई, लेकिन योजनाओं का क्रियान्वयन हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। हम अपनी तैयारी कैसे इस तरीके से रखें कि अब जब हम उत्तर लिखने जाएं तो हम उसी तरीके से उत्तर लिख कर आएं जिस तरीके से हमने योजना बनाई है, ना कि वो जो पुरानी आदत जो हमारे साथ में पिछले बारह तेरह सालों से लगी हुई है उस तरीके से। फिर हम बात करेंगे कि अभीप्सा इस मामले में आपको किस प्रकार से सहयोग कर सकता है। हमारे प्लेटफॉर्म में जो है, ये जो प्लेटफॉर्म आपको मोबाइल में मिल रहा है, ये असल में आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं? गूगल के प्ले स्टोर से। और वहाँ जब हमारे एप्लीकेशन में आप आते हैं तो आपको वहाँ पर मिलता है माइंड मैप, ठीक है। उसके बाद में जो है आपको यहाँ पर मिलता है शॉर्ट नोट्स। इसके बाद में आपको यहाँ पर मिलता है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के लिए पूरा कवरेज। इसके साथ साथ जो है आपको वन टू वन मेंटरशिप मिलती है। आप हमसे अगर बातचीत करना चाहते हैं, अगर आपको परीक्षा से जुड़े हुए, परिणाम से जुड़े हुए, उसकी तैयारी से जुड़े हुए, या फिर परीक्षा के बाद में आने वाले कॉलेज की योजना के से चल जुड़े हुए किसी भी प्रकार के सवाल हैं, तो आप इस एप्लीकेशन के माध्यम से डायरेक्ट हमसे जुड़ करके और पूरा का पूरा लाभ ले पाएंगे। इसके लिए आपको करना क्या है, हमारे एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए और वहां से लॉगिन करके हमारा ये वीडियो देखिए। लेकिन फिर भी अगर आप यूट्यूब में ही ये वीडियोस देख रहे हैं तो फिर आप हमारा सहयोग किस प्रकार कर पाएंगे? पहली बात तो ये है कि ये हम दोनों का सहयोग होगा जब आप ये चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि अब जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप ये मान के चलिए कि एग्ज़ाम के पहले आपकी पूरी तैयारी के लिए आपको हर रोज़ यहाँ से कोई ना कोई विषय पर कोई ना कोई टीचर जो है कुछ कुछ ना कुछ पढ़ा रहा होगा। अगर ऐसी बात है तो आपको भी एकदम आ, क्या कहना चाहिए, उत्सुकता जगाए हुए और बिल्कुल सजग होकर के इस मामले में अपनी तैयारी करते रहना चाहिए और उसके लिए जब भी हमारा कोई नया वीडियो आता है तो आपको उसके नोटिफिकेशन मिल जाए। आप कुछ इस तरीके का इंतजाम करें। दूसरी बात यह है कि क्या ये कोई राज की बात है, क्या इसे छुपा कर रखना चाहिए? तो उत्तर है नहीं भैया, आप जितने सारे लोगों का भला करेंगे आपको उतना ही कुछ अच्छा मिल सकता है। तो अब आप जब अपने दोस्तों को भी बताते हैं कि अभीप्सा के प्लेटफॉर्म में पूरे बोर्ड की तैयारी हो रही है, आप भी आइए और जुड़ जाइए, तो उससे क्या होगा कि आपके मतलब कभी जब आप जो है यहाँ वीडियो देखते हुए या पढ़ते हुए थक जाएंगे और जब आपकी बात आपके दोस्तों से हो रही होगी तब बहुत सारे विचारों का आदान प्रदान होता है और वो तब संभव हो पाएगा जब आप सब लोग एक ही विषय पर लगातार चिंतन कर रहे होंगे। तो अपने दोस्तों को भी बताइए, इसको जरूर शेयर कीजिए। आगे बढ़ते हैं कि अब दीर्घ उत्तरीय प्रश्न कैसे डील करें, हम किस प्रकार के दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आते हैं उस हिसाब से हमारी स्ट्रैटेजी बनती है। हम एक आधारभूत सिद्धांत के ऊपर जो है बात कर रहे होते हैं, मान लीजिए साइक्लोट्रॉन है, उसके बाद में उसमें जो है हम किन किन चीज़ों को मान रहे हैं कि कैसा चुंबकीय क्षेत्र है, कितना आवेश है, कितनी लंबाई है या चौड़ाई है, इन सारी चीज़ों को जो है आप फिर देखते हैं। इसमें कुछ ना कुछ गणित आएगा क्योंकि आप Physics पढ़ रहे हैं, भौतिकी पढ़ रहे हैं, तो उस गणितीय निरूपण के बारे में आप बात करेंगे। आप अगर रेखा चित्र नहीं बनाते हैं तो आपके ऊपर आपके कॉपी को चेक करने वाले शिक्षक का विश्वास कम हो जाता है, इसलिए आप रेखा चित्र बनाते हैं। निष्कर्ष जो है वही निष्कर्ष है जो आपसे प्रश्न में पूछा गया है, लेकिन फिर भी जब आप निष्कर्ष विशेष तौर पर हाईलाइट करके लिखते हैं तो उससे आपका इंप्रेशन अच्छा बनता है। तो क्या ये टेम्पलेट मतलब ये एक कॉमन बात जो है हर एक जगह लागू हो जाती है? इसका भी उत्तर है नहीं भाई। अगर आपका जो है प्रश्न जो है अलग-अलग विषयों, अलग-अलग जो है चैप्टर से, अलग-अलग टॉपिक से पूछा जा रहा है, तो हर एक प्रश्न के लिए हम यहाँ पर कुछ ना कुछ फंडामेंटल फेरबदल कर रहे होंगे। हम यहाँ देखेंगे कि लघु उत्तरीय प्रश्न में मतलब तीन अंक वाले प्रश्नों में जो है कभी आपसे अवधारणा, अनुप्रयोग, निष्कर्ष इस तरीके से जो है किसी थ्योरी के ऊपर जो है प्रश्न पूछे जाएं। आपसे हो सकता है कि आपको आ, मतलब किसी न्यूमेरिकल प्रश्न, अब न्यूमेरिकल यानी कि आंकिक प्रश्न, अगर इस तरीके की स्थिति आती है कि आपको आंकिक प्रश्नों की बात करना है, तब आप क्या करेंगे? पहले तो आप माना के लिखेंगे या ज्ञात है लिखेंगे, ज्ञात जानकारी जो प्रश्न में लिखी गई है। अब इस ज्ञात जानकारी के ऊपर जो है फिर आप सूत्र लिखते हैं। सूत्र लिखने के बाद में जो है फिर उसमें जो जो भी गणितीय फेरबदल या फिर जो गणनाएं होती हैं आप वो करते हैं और अंत में उत्तर या निष्कर्ष बताते हैं। तो ये आंकिक प्रश्न का तरीका हो गया। फिर ये तो जो है हर एक प्रश्न के साथ में अलग-अलग डील करने का तरीका है, लेकिन अब आपसे सवाल ये भी पूछा जाता है कि आप कुल मिला के प्रश्न पत्र को किस प्रकार से देखते हैं।
मतलब ये है कि आप जब उत्तर लिखने के क्रम के बारे में बात कर रहे हैं तो क्या आप दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों से शुरुआत करेंगे और धीरे-धीरे करके पहले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे? क्या आप सभी लघु उत्तरीय प्रश्नों को पहले डील करेंगे और उसके बाद में जो है धीरे-धीरे जिस प्रकार से प्रश्न 26वें में आपको जो है 5 अंक का प्रश्न मिलने वाला है, तो क्या आप इस दिशा में चल रहे होंगे, या फिर आप जो जो भी आता है उसको पहले बनाएंगे और उसके बाद में अंत में जो नहीं आ रहा है उन सारी चीज़ों को लास्ट में रखेंगे। आप किस तरीके से जो है इस चीज़ को डील करने वाले हैं, इस बारे में भी हमको चर्चा करनी है। और वो चर्चा हम कब करेंगे भाई? जब हम जो है एक एक करके प्रश्नों को डील कर रहे होंगे, उस बीच उस दौरान जो है हम इस बारे में भी बात कर रहे होंगे। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? इसके लिए आपको हमसे लगातार जुड़ना पड़ेगा। क्या ये बातें सिर्फ मैं बताने वाला हूं? बिल्कुल नहीं। हमारे सारे शिक्षक पूरी तरीके से पात्र हैं और वो बिल्कुल इस तैयारी में हैं कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा हमसे फ़ायदा हो सके। और इसका उपाय क्या है? इसका उपाय यही है कि आप भी हमारे साथ लगातार जुड़े रहें। उसके लिए आपको चैनल सब्सक्राइब करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम प्रश्न जो नहीं पता उनके बारे में क्या करेंगे? मतलब भाई बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने सौ प्रश्न, सौ कुल मिला के सौ जो नंबर मिलने वाले हैं, इसमें से कुछ बच्चे हैं जिनको पंचानवे से अधिक चाहिए, कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका काम 80 से 90 के बीच में चल जाएगा, कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो 60 से 80 के बीच में जो है उम्मीद करके बैठे हैं कि हमको इतने नंबर आने वाले हैं, और कुछ बच्चे तो बोलते हैं कि बस पास कर दो, बस इससे ज़्यादा नहीं चाहिए। तो अब ऐसी स्थिति में जो पंचानवे प्लस वाला बच्चा है वो तो पूरा सिलेबस चार बार रिवाइज करेगा और उसके बावजूद ऐसी संभावनाएं हैं कि आपको एक ऐसा प्रश्न मिल जाए जो नहीं पता। ऐसी स्थिति में क्या आपको उस प्रश्न को छोड़ देना चाहिए? क्योंकि कई बार हम लोगों ने क्या देखा है कि बोर्ड में आपसे जो है आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन पूछा गया है, तो जो प्रश्न नहीं पता उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हमारी रणनीति क्या है, यही बात तो हमें डिस्कस करनी है। तो आप बिल्कुल इस बात से सजग रहें कि जब आप किसी चीज़ को लेकर के अपनी योजना पहले बना लेते हैं तो उस योजना का बहुत अच्छा फ़ायदा मिलता है आपको। अब इस योजना में एक और चीज़ है कि अब आपने योजना तो बना ली, आपने पढ़ना भी शुरू कर दिया, लेकिन अब हम अपने पूरे सिलेबस को, क्योंकि बहुत सारे प्रश्न हैं, बहुत सारे टॉपिक्स हैं, बहुत सारे अध्याय हैं, इन सब का रिवीजन कैसे करें? क्या आप जो है एक, एक ही पन्ने में पूरा का पूरा तेरह चैप्टर घुसा सकते हैं? क्या आपको फार्मूला के लिए एक अलग से कॉपी पतली सी रख के उसमें सारे फार्मूला रख के उसको रट लेना चाहिए? क्या है वो तरीका? माइंड मैप है। माइंड मैप में हम क्या करते हैं, हम एक दूसरे के कनेक्शन के साथ में जो है जो, जो तथ्य होते हैं उनको लिख कर रखते हैं। यहाँ पर आप बहुत सारे चित्र देख रहे हैं, इन चित्रों को देखकर आपको समझ में आ रहा होगा कि हम जब चित्रों के साथ में उन चीज़ों को इस प्रकार से कनेक्शन बना के लिखते हैं तो हमको चीज़ें ज़्यादा अच्छे से याद रहती हैं। क्या अभी आपको माइंड मैप बनाना शुरू करना चाहिए? उत्तर है नहीं भैया। हमारे एप्लीकेशन में जब आप आएंगे तो आपको माइंड मैप जो है हम बना करके देंगे। अच्छा, अब आखिरी सवाल, और ये सवाल शायद अभी तक के पूछे गए सारे सवालों में से सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, और वो क्या है? क्या पढ़ें और क्या छोड़ दें। ज़्यादातर बच्चे जो है उनको शुरू के पांच चैप्टर बहुत अच्छी तरीके से याद रहते हैं, वो हर एक चीज़ का उत्तर दे सकते हैं क्योंकि उन्होंने तिमाही में, छमाही में और लास्ट में जो है अभी की तैयारी में भी उसको दोबारा पढ़ा हुआ है। लेकिन हो सकता है कि आपकी BLUE PRINT में दिखाया हो कि सबसे आखिरी वाला चैप्टर जो सबसे ज़्यादा सरल है उसमें से आपको पाँच नंबर या छः नंबर मिलने वाले हैं। ये चीज़ें हम लोगों ने BLUE PRINT में देखी है। तो ये जो संचार संचार व्यवस्था है या फिर कम्युनिकेशन सिस्टम है, इसमें जो है जब आपको अच्छे नंबर मिल रहे हैं तो आप उसको क्यों नहीं पढ़ेंगे? फिर जो है यहाँ पर जो है एक और है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, मतलब विद्युत चुंबकीय तरंगे। तीन नंबर का एक चैप्टर है, मतलब पूरा एक अध्याय पढ़ेंगे और आपको उसमें से सिर्फ एक प्रश्न तीन नंबर के लिए पूछा जाएगा। तो क्या आपको उसका पूरा अध्याय पढ़ना चाहिए या वहां पर सिर्फ एक या दो ऐसी चीजें हैं जिनको पढ़ने के बाद में आप कॉन्फिडेंट इनफ हैं कि आपको उस चैप्टर से पूछे गए प्रश्नों का उत्तर देते बन जाएगा। तो हम जब हम एक एक चैप्टर पढ़ के आगे बढ़ रहे होंगे तब इन बातों पर विशेष ध्यान देंगे। भैया ये जो है Physics है, और Physics में सबसे बड़ी बात यह है कि आप आधारभूत तरीके से ऊपर बढ़ते हैं, मतलब अगर आपने पहली सीढ़ी नहीं चढ़ी तो आप पांचवी सीढ़ी में नहीं चल पाएंगे। इस तरीके से जब हम नीचे से ऊपर तक की के सफ़र की शुरुआत कर रहे हैं तो आपको हमारा हम सफ़र बन जाना चाहिए। और वो कैसे बनते हैं? वो हमारे एप्लीकेशन में आके हमसे जुड़ जाते हैं या ये चैनल सब्सक्राइब करके हमारे साथ में लगातार नोटिफिकेशन के माध्यम से जुड़े हुए होते हैं। चलिए, तो हम लोगों ने हमारी स्ट्रैटेजी डिस्कस की है, हम लोगों ने ये देखा है कि हम किस तरीके से आगे के टॉपिक्स को कवर कर रहे होंगे। मैं आप लोगों से क्या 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 उम्मीद करता हूं, सबसे पहली बात यह है कि आप पेन कॉपी उठा करके बैठेंगे, ठीक है। अगर आपके पास में पहले से बनाए हुए नोट्स हैं तो आप पहले से बनाए हुए नोट्स को जो है अपने साथ रखेंगे। उसके साथ साथ जो है आपके पास में और क्या चीज़ें होनी चाहिए। दूसरी बात जो यहाँ पर महत्वपूर्ण है वो है कि आपके पास में सिलेबस सिलेबस की एक कॉपी होनी चाहिए। ये सिलेबस जो है आपको क्या बताता है कि आपको परीक्षा मतलब आपके शिक्षा मंडल के हिसाब से आपको कौन-कौन सी चीज़ें आनी चाहिए, हर एक चैप्टर के टॉपिक कौन-कौन से हैं। ये सिलेबस आपके पास में रहने के बाद में हम जो है BLUE PRINT डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। हम BLUE PRINT blue हम BLUE PRINT डिस्कस कर रहे हैं और BLUE PRINT जो है ये एक गाइडलाइन है, ये आपको बताता है कि आप जो पढ़ना शुरू कर रहे हैं, जिस अध्याय पर हैं, उस अध्याय में आपसे क्या-क्या उम्मीदें की जा रही हैं या आपको कहां-कहां से अंक दिए जा सकते हैं। ये BLUE PRINT मैं आप लोगों से डिस्कस कर रहा हूँगा, तो आप ये समझ के चलिए कि BLUE PRINT की जिम्मेदारी मेरी है। बस आप जो है हर बार जब चैप्टर शुरू करते हैं तो जो है उस चैप्टर का पहला वीडियो, भाई इस YouTube चैनल में आपको क्या दिखाई देगा, Physics का एक प्लेलिस्ट बना होगा, उसके बाद में हर एक चैप्टर का अपना अपना प्लेलिस्ट बना हुआ होगा और इन सारे प्लेलिस्ट में जो है हर एक चैप्टर की शुरुआत में, हर एक अध्याय की शुरुआत में मैं पहले ही वीडियो में आप लोगों से BLUE PRINT की बात कर रहा हूँ। तो अब आप क्या करेंगे कि उस पहले वीडियो को तो किसी भी हालत में आप नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि वहां पर से मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन होता है। अगली बात क्या है, पेन कॉपी लेके बैठे, सिलेबस के बारे में ध्यान दिया, BLUE PRINT लेकर बैठे, समझ गए। अब नेक्स्ट चीज ये है कि आपको जरूरत पड़ेगी माइंड मैप की, आपको जरूरत पड़ेगी माइंड मैप की ताकि आप रिवीजन कर सकें। आपको जरूरत पड़ेगी न्यूमेरिकल सॉल्व करने की, जो कि मैं आपको बताऊंगा कि इस चैप्टर से पूछेंगे इसलिए कर लो, ठीक है। और इन सारी चीज़ों के बाद में आप जो है लगभग तैयार हो, हो चुके होंगे कि आप परीक्षा की मतलब परीक्षा में जाकर बैठ सकें। इन सारी चीज़ों के ऊपर मैं आपसे एक और तैयारी की उम्मीद करता हूं, और वो ये है कि आप <clears throat> बहुत बड़ा काम करने जा रहे हैं, आपकी परीक्षा सिर पर है और आपको जो है बहुत सारी चिंताएं सता रही होंगी। इन सारी चीज़ों के बावजूद एक जो महत्वपूर्ण बात हर एक विद्यार्थी को ध्यान में रखनी चाहिए वो ये है कि ये जीवन का अंत नहीं है, ये एक नए दरवाजे को खोलने की चाबी है, लेकिन आपको किसी भी हालत में टेंशन नहीं लेना है। आपकी सारी समस्याओं के लिए हम खड़े हैं, हमारी जिम्मेदारी है कि आपकी तैयारी अच्छे से हो। आप रूटीन फॉलो करें, लेकिन उस रूटीन में संतुलित आहार, भरपूर नींद और थोड़ा बहुत मनोरंजन, ये बहुत ज़रूरी है। आप अपने हाथ पैर चलाते रहें, बिल्कुल खेलें, बिल्कुल घूमें और थोड़ा थोड़ा बहुत टाइम अपने आप को, अपने परिवार के लोगों को और सारे मतलब जो जो महत्वपूर्ण लोग हैं आपके जीवन में, उन सारे लोगों को समय अवश्य दें, क्योंकि ये एग्ज़ाम है वो निकल जाएगा, इसमें जो है आप अच्छा करें या बुरा करें, इसके बाद में आने वाली ज़िंदगी पर इसका बहुत ज़्यादा असर नहीं रहने वाला है। लेकिन आप अगर ऐसे प्रेशर वाले टाइम में, ऐसे महत्वपूर्ण समय में अपने आप को संतुलित रखना सीखते हैं तो वो पूरे जीवन का लेसन है। मतलब ये है कि आप पूरे जीवन की तैयारी में से एक छोटा सा मोती उठाकर यहाँ पर देख रहे हैं और उस तैयारी में आप कॉन्फिडेंस अपने ऊपर भी बनाकर रखें और अपने शिक्षकों पर भी भरोसा करें, क्योंकि हम दोनों ही ये परीक्षा दिलाने वाले हैं। मैंने आपको पढ़ाया इसलिए मेरी परीक्षा, और आप पढ़ने के बाद में कितना सीख पाए इसलिए आपकी परीक्षा। तो आप बिल्कुल सेल्फिश ना हो, आप अपने साथ साथ मेरा भी ध्यान रखें। और मेरी आपसे जो है यही प्रार्थना है कि आपको कोई सा भी टेंशन हो, कोई सा भी डिप्रेशन हो, तो हमारा ये जो नंबर आपको जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप हमको कॉल करें, हम आपके सहयोग के लिए हमेशा तैयार हैं। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, हम एक पहला चैप्टर शुरुआत करने वाले हैं बहुत ही जल्दी। तब तक के लिए धन्यवाद। मेरा नाम है अभिनव तोषांशु पांडे।